Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में बहुत ही खूबसूरत गुलाब रोज़ फ्लावर के साथ इस डिज़ाइन को क्रिएट करेंगे। तो आप देख सकते हैं बनने के बाद कितना प्यारा सा लुक दे रही है। तो पहले हम इस स्लीव्स को कटिंग कर ली है, अब इसको मेजरमेंट कर लेते हैं। तो इसके लंबाई है 16.2 इंच और इसको चौड़ाई है 8.5 इंच। अब यहाँ से लेनी है 5.5 इंच, यहाँ से लेंगे seven point inch, seven point seven inch और यहाँ से छोटा सा मार्क लगा देंगे, छोटा सा कट लगाएंगे, यहाँ पर भी छोटा सा कट लगा देनी है। कट लगाने के बाद इसको जिस तरीके से इसको फोल्ड कर लेंगे, फोल्ड करने के बाद यहाँ से प्लेटेस उठाना स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स जहाँ तक हमारा कट लगी हुई है वहाँ तक ही इस प्लेटेस को लगाना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ तक हमारा प्लेटेस लग चुकी है, तो यहाँ तक ही कट लगी है, तो यहाँ तक ही इस प्लेटेस को लगा लेते हैं। तो एक साइड के जो हमारा प्लेटेस है वो ऑलमोस्ट लग चुकी है। अब चलिए इसको स्टिचिंग करते हुए पक्का कर लेते हैं। तो अब यहाँ पर स्टिचिंग हो चुकी है, इसको निकलने का कोई भी डर नहीं है। अब दूसरे साइड को प्लेटेस को भी कुछ इस तरीके से सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए इसको भी हम कंप्लीट लगा लेते हैं। तो फिर जहाँ तक इस साइड में भी कट लगी हुई थी तो इन साइड में भी सेम प्रोसेस से इसको स्टिचिंग कर ली है। अब ऊपर वाला हिस्सा को पहले सेट करना है, उसके बाद ही यहाँ पर स्टिचिंग करेंगे कुछ इस तरीके से। तो देख ही सकते हैं यहाँ पर जो हमारा प्लेटेस है वो लग चुकी है और इसको अच्छी तरीके से प्रेस करते हुए यहाँ पर इसको भी सेट कर लेंगे और स्टिचिंग कर लेंगे। तो दोनों साइड को प्लेटेस जो है हमारा सेट हो चुकी है। अब चलिए यहाँ पर इसको स्टिचिंग अच्छी तरीके से कर लेते हैं। तो दोनों साइड स्टिचिंग हो चुकी है। अब इसको कटिंग कर लेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक जितना भी है हमारा उसको कट कर लेते हैं। कट करने के बाद यहाँ पर फिनिशिंग के साथ इसको कटिंग कर लेंगे। तो हमारा ऊपर वाला हिस्सा रेडी हो चुकी है। अगर आपको थोड़ी सी भी ज़्यादा फैब्रिक लग रही है या फिर कटिंग करना ज़रूरी है तो आप यहाँ पर थोड़ी सी फिनिशिंग दे सकते हैं, एक बाद में भी दे सकते हैं। तो इसको बॉर्डर तैयार करते हैं। बॉर्डर तैयार करने के लिए इसके लंबाई है 15.5 इंच, इसको चौड़ाई है 5.5 इंच और इसको हम नेट लाइनिंग के फैब्रिक और मेन फैब्रिक दोनों ही एक साथ कट की थे। तो इस मेन फैब्रिक को हम ऊपर पे नीचे का साइड रखेंगे और लाइनिंग फैब्रिक ऊपर साइड रखेंगे और ऊपर साइड रखते हुए कुछ इस तरीके से इसको अटैच करते हुए इस सीधा स्टिचिंग कर लेंगे। तो दोनों साइड ही हमें स्टिचिंग करना है। अब स्टिचिंग हो चुकी है। अब दूसरे साइड किट को पलट लेंगे। दूसरे साइड पलटने के बाद कुछ इस तरीके से अंदर के साइड फोल्ड हो जाती है। जितना भी हमारा धागा बगैर बढ़ाने के कोई भी डर नहीं है। तो चलिए फटाफट से इस बॉर्डर को चारों ओर स्टिचिंग कर लेते हैं।
तो हमारा जो बॉर्डर है वो लगभग बन के तैयार हो चुकी है। अब दोनों ही पास, दोनों ही पार्ट को एक साथ रखेंगे और यहाँ पर स्टिचिंग कर लेंगे। जितना भी हमारा पास एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर ली है। कट करने के बाद हमारा मेन स्लीव्स और बॉर्डर को हम एक साथ रखेंगे और यहाँ पर अगर थोड़ी सी भी बड़ी लगती है तो यहाँ पर आप कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने कट कर ली है दोनों की अच्छी तरीके से नाप लेते हुए। अब यहाँ पर इसको स्टिचिंग करेंगे। जो हमारा बॉर्डर है वो ऊपर के साइड रखेंगे और कुछ इस तरीके से यहाँ पर इसको स्टिचिंग कर लेंगे। तो हमारा जो बॉर्डर है मेन स्लीव्स के साथ अटैच हो चुकी है। अब इसमें हम डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए लेस लगाए हैं। ये लेस बहुत ही प्यारा है। आप चाहो तो यहाँ पर कोई भी लेस लगा सकते हैं। अगर आप कोई भी सिंपल ब्लाउज के स्लीव्स को डिज़ाइनर लुक देना चाहते हैं तो आप सिंपल सा लेस लेस यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, इस लेस को चारों तरफ़ स्टिचिंग कर लेते हैं तो ये अच्छी तरीके से फिक्स्ड हो जाएगी। तो देखिए, ऊपर के साइड इसको फिक्स कर ली है। आप सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए नीचे के साइड में भी इस लेस को कम्प्लीटली स्टिचिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी तक भी चैनल के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से प्रेस करना। जब भी हम नए नए वीडियोस अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो देखिए, यहाँ पर तो हमारा स्टिचिंग हो चुकी है। अब इस डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए रोज़ बनाएँगे। इसके लंबाई है 16 इंच, इसके चौड़ाई है 3.5 इंच। कुछ इस तरीके से इसको मेजरमेंट कर लेंगे। मेजरमेंट करने के बाद इसको डबल फोल्ड करते हैं। डबल फोल्ड करने के बाद यहाँ पर थोड़ी सी मार्जिन छोड़ते हुए इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इसको स्टिचिंग कर लेंगे। स्टिचिंग करने के बाद इसको दूसरे साइड पलटनी है। तो कुछ इस तरीके से इसको पलटने के बाद इसको सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद इसको जो रोज़ बनाना स्टार्ट कर दी है, अगर आप ऐसे ही कुछ इस तरीके से रोज़ बनाते हैं तो ये काफ़ी खूबसूरत बन के तैयार हो चुकी है। तो देख ही सकते हैं कितना जल्दी जल्दी इस रोज़ को हम बना रही हूँ। तो कुछ इस तरीके इस रोज़ को बनाने के बाद यहाँ पर इसको कटिंग कर लेंगे। तो थ्री लेस हमें थ्री रोज़ हमें चाहिए होगा। तो तीनों ही लेस हमने यहाँ पर बना दी है। आप मिडिल में एक मार्क लगाएँगे। मार्क लगाने के बाद तीनों ही रोज़ रखते हुए हम देख लेते हैं जो हमारा कहाँ कर लगने से अच्छा होगा। तो कुछ इस तरीके से इस रोज़ को लगाएँगे और बीचों बीच इसको स्टिचिंग करना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो निकलने का कोई भी डर रहती है। तो आपको देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इस रोज़ को हम लगा लेते हैं। तो चलिए फटाफट से तीनों रोज़ को लगा लगा लेते हैं। तो एक रोज़ हमारा लग चुकी है और यहाँ पर हम मिडिल में गोल्डन कलर के जो मोती है उसको हम यहाँ पर लगाएँगे।
तो गोल्डन कलर के मोती लगाने से इसको जो लॉन्ग लास्टिंग और भी अच्छा हो जाती है अच्छी तरीके से फिक्स्ड हो जाती है। तो अब दूसरी लेस यहाँ पर लगाएँगे, सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए तीसरी लेस भी यहाँ पर लगा लेंगे। तो तीनों ही रोज हम यहाँ पर अटैच कर लेते हैं। बनने के बाद बहुत ही प्यारा लुक देने वाले हैं। तो देख ही सकते हैं आप कोई भी ड्रेस में इस खूबसूरत रोज़ को बना सकते हैं। तो तीनों ही रोज़ हमारा लग चुकी है। अब यहाँ पर हम धागा को कट कर लेंगे। धागा को कट करने के बाद यहाँ पर हम डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए हमने डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए यहाँ पर पोटली बटन बनाए, पोटली बनाए हैं। पोटली बनाने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से इसको छोटा सा लटकन बनाएँगे पोटली बटन के साथ। और जितना भी आपका पास जितना भी साइज़ के मोती है आप उतना साइज़ के मोती यहाँ पर ले सकते हैं। तो हमारा हमारा पास तीन से चार साइज़ के मोती था तो हमने यहाँ पर लगा दी है। अगर आपका पास सिर्फ और सिर्फ छोटा ही मोती है तो वो भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो हमारा डिज़ाइन है ऑलमोस्ट डन हो चुकी है। अब यहाँ पर और भी खूबसूरत बढ़ाने के लिए इसको छोटा-छोटा जो स्टोन मोती होता है उसको हम यूज़ करेंगे। तो ग्लू के सहायता से इसे यूज़ करेंगे और ये जो बनने के बाद ये जो ग्लू है वो निकलता नहीं है, कोई भी निकलना वगैरह का डर नहीं है। तो आप अगर कोई भी ग्लू यूज़ करें तो ऐसे ही ग्लू यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा ग्लू है क्योंकि हमने एक कुर्ती बनाए थे उसमें भी यूज़ किए हैं तो कोई भी दिक्कत नहीं हो रही है, काफ़ी अच्छी इसको लॉन्ग लास्टिंग है। तो देख ही सकते हैं कुछ इस तरीके से इस ग्लू के सहायता से लगा देंगे हर एक मोती और इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए फटाफट से इसको लगा लेते हैं। तो लगाने के बाद कुछ इस तरीके से हमने पूरे स्लीव्स में नहीं लगाए हैं, सिर्फ और सिर्फ मिडिल पॉइंट में भी लगाए हैं। तो देख ही सकते हैं फाइनल लुक बनने के बाद काफ़ी खूबसूरत लग रही है। कमेंट में ज़रूर बताना।